मकान बनाते समय लापरवाही भूकंप में महंगी पड़ सकती है। भूकंप से ईंट या पत्थर की चुनाई वाले मकान में दरारें न आए, इसलिए आप लिंटल और प्लिंथ लेवल पर और जोन पाँच के मकान में सिल लेवल पर भी भूकंप पट्टियां लगवाएं। हर कोने और जोड़ पर खड़े सरिये लगवाएं। घर सुरक्षित तो आप सुरक्षित। आपके हित में तत्पर एनडीएमए।
ये अच्छे है।
समझ गए सब? गुड, वेरी गुड। एक बार फिर करेंगे। भूकंप आते ही खुली जगह में जाओ। ना जा पाए तो पहले झुको, सर को ढको,
सर को ढको, किसी चीज को मजबूती से पकड़ो या किसी कोने में सर ढककर खड़े हो जाओ।
या किसी कोने में के खड़े हो जाओ।
आप भी भूकंप से बचना सीखिए। तैयारी में है समझदारी। आपके हित में तत्पर एनडीएमए।
नमस्कार। हमारा देश गांव का देश कहा जाता है क्योंकि हमारे देश की दो तिहाई आबादी आज भी गांव में रहती है। भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था की धुरी कहे जाते हैं गांव। किस तरह हो रहा है गांव में विकास का नया आयाम स्थापित, कैसे किया जा रहा है ग्रामीण क्षेत्रों का विकास, इस विषय में बातचीत करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं बरेली के मुख्य विकास अधिकारी श्री जगप्रवेश जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में। सर, चूँकि देश में जब भी सरकार आई है तो गांव और गांव के विकास की बात हुई है। ये कहा जाता है गरीब और गांव की सरकार है जो वर्तमान सरकार है हमारे देश में। जहां तक विकास की बात है तो गांव का विकास गांव के लोगों के द्वारा ही किया जाए, ये भी सरकार ने फोकस में रखा हुआ है। सबसे पहले हम बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना मनरेगा के विषय में आपसे जानना चाहेंगे। बरेली जनपद में जो मनरेगा योजना है, उस योजना की क्या स्थिति है, किस तरह ग्रामीणों को रोजगार दिया जा रहा है और कौन-कौन से विकास के कार्य गांव स्तर पर हो रहे हैं, क्या बताएंगे?
जी, जैसा कि आपने कहा कि जो भारत के गांव हैं उसमें भारत की आत्मा बसती है।
जी।
और जिस तरीके से गांव में विकास की बात हो या फिर गांव को सुदृढ़ करने की बात हो, तो जैसा कि महात्मा गांधी जी ने कहा था कि गांव हमारे देश के अर्थव्यवस्था के केंद्र के रूप में उभरे। इसी से मिलता जुलता आपने सवाल पूछा कि महात्मा गांधी जो नरेगा योजना है, जिसका पूरा नाम एमजी नरेगा है, उसके माध्यम से गांव में रोजगार की जो एक मुहिम चलाई जा रही है, जो काफ़ी समय से सबसे पहले आंध्र प्रदेश से मनरेगा की शुरुआत हुई, उसके बाद यह योजना पूरे भारत में प्रचलित हो गई।
जी। हम्म।
इसका मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र में निवास कर रहे जितने भी हमारे लोग हैं, जितने अकुशल या जो सेमी कुशल, जो हाफ स्किल्ड या सेमी स्किल्ड लेबर हैं, उनको रोजगार प्रोवाइड करना है।
जी। जी।
तो लक्ष्य यही है कि वर्ष में कम से कम 100 दिन उन लोगों को रोजगार से जोड़ा जाए।
जी।
तो जैसा कि बरेली जनपद में लगभग 4 लाख हमारे लोग ऐसे हैं जो इस योजना से जुड़े हैं। मनरेगा जॉब कार्ड के तहत उनको जॉब कार्ड मिला है। इतने श्रमिक हमारे गांव में उपलब्ध हैं और उनके माध्यम से ऐसे लोगों को हर वर्ष यह प्रयास किया जाता है कि साल में कम से कम 100 दिन वो रोजगार के हमारे जितने भी हमारे वर्क होते हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो, चाहे वो रिनोवेशन ऑफ वाटर बॉडीज जैसा कि तालाबों के जीर्णोद्धार से जुड़े हुए प्रोजेक्ट हों, या फिर वृक्षारोपण के प्रोजेक्ट हों, सड़कों के प्रोजेक्ट हों, चकरोड़ के प्रोजेक्ट हों, नाली के प्रोजेक्ट हों, अन्य जो छोटे-छोटे ऐसे असेट क्रिएट किए जा सकते हैं, उनसे जोड़ने का उद्देश्य रहता है।
जी। जी।
और जैसा कि अभी आपने हाल ही में देखा होगा कि वृक्षारोपण का इतना बड़ा टारगेट हमारे प्रदेश के द्वारा अचीव किया गया, उसमें भी मनरेगा की एक बहुत बड़ी योजना, बहुत बड़ी भूमिका रही है।
जी।
और साथ ही जो इसके अलावा जो अमृत सरोवर का जो इस बार कॉन्सेप्ट माननीय प्रधानमंत्री जी ने दिया, जिसके अंतर्गत हमारे हर घर, उन्होंने कहा कि हर संसदीय क्षेत्र में लगभग 75 अमृत सरोवर तैयार किए जाएं।
हम्म हम्म।
तो जैसा कि आपको जानकारी है कि बरेली में हमारे दो संसदीय क्षेत्र, तीन संसदीय क्षेत्र पड़ते हैं, दो आंशिक रूप से और एक पूरे रूप से बरेली में पड़ता है।
जी जी।
तो हमारे बरेली का टारगेट लगभग 150 अमृत सरोवर बनाने का है।
जी।
तो उसमें भी मनरेगा ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है, या फिर मैं ये कहूँ कि पूरी की पूरी भूमिका ही मनरेगा के द्वारा निभाई जा रही है। जैसा कि हमारे पास के जनपद रामपुर ने एक अमृत सरोवर बहुत ही अच्छा बनाया था, जिसका माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने मन की बात में इस चीज़ को रखा कि किस प्रकार एक गांव में एक अमृत सरोवर का निर्माण किया गया, जिसको लोगों ने आस्था से जोड़ा, रोजगार से जोड़ा और वह एक पर्यटन केंद्र के रूप में उभरा।
जी। जी। हम्म हम्म।
उसी से प्रेरणा लेकर माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा सभी को यह सुझाव दिया गया कि आप भी अपने क्षेत्र में अमृत सरोवर का निर्माण कराया जाए। तो इसी प्रकार हमने बरेली जनपद में भी लगभग 240-250 के आसपास अमृत सरोवर हैं, जिनको हम अभी 15 अगस्त को पूर्ण करने जा रहे हैं।
जी।
और ये सभी अमृत सरोवर जो हैं ये आस्था का केंद्र होंगे, पर्यटन का केंद्र होंगे। और जाहिर सी बात है, जिसकी परिकल्पना महात्मा गांधी जी ने की थी कि जो ग्राम हमारे जो हैं विकास की एक रीढ़ की हड्डी बने, अर्थव्यवस्था का केंद्र बने, तो वाकई में मुझे लगता है कि मनरेगा ऐसी योजना है और यह गांव में लोगों के जीवन को बदल रही है और ये आगे भी इस प्रकार के कार्य करती रहेगी ताकि ग्राम का विकास दिन प्रतिदिन नए आयाम छुए।
जी। जी बिल्कुल, जो पलायन की स्थिति होती थी, गांव के लोग दूसरे राज्यों में, दूसरे प्रदेशों में जाकर के, दूसरे देशों तक में जाते थे मजदूरी करने, आज वो रुके हैं अपने घर पर, उन्हें काम मिल रहा है। सरकार का ये निश्चित ही बहुत ही अच्छा प्रयास है लोगों को घर में रोकने के लिए और अपना विकास करने के लिए। सीडीओ साहब, चूँकि राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन ये भी सरकार की बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है और ऐसी योजना है जिसके माध्यम से गांव के लोगों को, न सिर्फ पुरुषों को बल्कि महिलाओं को विशेष तौर से रोजगार परक बनाने के प्रयास किए जा रहे हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के विषय में अगर हमारे दर्शक जानना चाहें तो बरेली में क्या उपलब्धियां हमने हासिल की हैं और क्या नया करने जा रहे हैं?
जैसा कि एनआरएलएम जो स्वरोजगार योजना है, जो ग्राम स्वरोजगार योजना है, इसके अंतर्गत हम यह प्रयास करते हैं कि जो आत्मनिर्भर भारत की जो परिकल्पना हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने की है कि हमारे गांव आत्मनिर्भर हो, हमारा देश आत्मनिर्भर हो, हम सभी आत्मनिर्भर हो, तो एनआरएलएम इसी से जुड़ी एक पहल है जिसके तहत ग्रामीण क्षेत्रों में समूहों के माध्यम से, सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से ऐसे ग्रुपों का, ऐसे समूहों का चयन किया जाता है, ऐसे समूहों का निर्माण किया जाता है जो छोटे छोटे रोजगार, जो बहुत छोटे स्तर पे जो ग्रामोद्योग होते हैं, चारपाई बनाना या फिर अन्य छोटे मोटे सामान बनाना, खाद बनाना और वृक्षों की सैंपलिंग तैयार करना, तो इस प्रकार के जो छोटे छोटे ग्राम लेवल पर उद्योग होते हैं, फूड प्रोसेसिंग से लेकर हो या फिर अन्य चीज़ों से लेकर हो।
जी। जी जी।
हमारे यहाँ बरेली में बेंत का कार्य होता है, बेंत के काम से जुड़े हो, जरी जरदोजी का जैसे हमारा ओडीओपी है बरेली का एक वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के नाम पर, तो जैसे जरी जरदोजी का काम हो, तो ऐसे कार्यों को रोजगार से जोड़ना है।
जी।
क्योंकि अभी आमतौर पर क्या होता है कि ऐसे लोग कार्य कर रहे हैं परंतु संगठित ना होने की वजह से कुछ लोग सिर्फ उनके लेबर के रूप में उनका प्रयोग करते हैं और जो वो रॉ मटेरियल उनको उपलब्ध कराते हैं उन पर वो दिन में मेहनत करते हैं, दिहाड़ी के रूप में उनको भुगतान किया जाता है 400-500 रुपये, 300 रुपये का, और उसके बाद में वही प्रोडक्ट आपका नए स्तर से, उनके स्तर से मार्केटिंग की जाती है और वो प्रोडक्ट फिर बाद में हजारों में, लाखों में, आपको पता है विश्व भर में, पूरे भारत में, समूचे देश में ऐसे प्रोडक्ट की मांग रहती है।
जी।
तो ऊंचे दाम पर भी बेचा जाता है, बहुत प्रॉफिट मार्जिन भी होता है, अन्य प्रकार के भी इनसे लाभ होते हैं।
जी, और ऊंचे दाम पर बेचा भी जाता है। जी जी। हम्म हम्म।
तो कुल मिला के समूहों का उद्देश्य यही है कि ऐसे जो ग्रुप्स हैं, ऐसे महिलाएं हैं, ऐसे जो लोग हैं, उनको एक साथ जोड़ा जाए, उनको एक बल बल दिया जाए, उनको सपोर्ट किया जाए, उनको फाइनेंशियल सपोर्ट किया जाए, उनको एक प्लेटफॉर्म दिया जाए, ताकि वो, जैसा कि माननीय प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि हम रोजगार जनरेट करें, रोजगार हम जनरेट करें तो बात ताकि वो अन्य लोगों को भी रोजगार प्रोवाइड कर पाए, ताकि हम इसमें और अधिक रोजगार क्रिएट कर सकें।
जी।
अब जैसा आपने इससे जुड़, जुड़ा हुआ अगला प्रश्न पूछा कि हमारे बरेली में क्या इस प्रकार की चीज़ें हो रही है, तो मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा।
जी जी।
जैसा एक हमारे केले के पेड़ के रेशे से जो वस्त्र तैयार किए जा रहे हैं एक समूह के द्वारा, उससे वस्त्र तैयार किए जा रहे हैं, डेकोरेटरी आइटम उससे तैयार किए जा रहे हैं।
जी। जी।
हमारा एक समूह है जो इंटरलॉकिंग की जो ईंट होती है उसको तैयार कर रहा है।
हम्म।
वो गांव स्तर पर जो उनके द्वारा कॉन्ट्रैक्ट लिए जा रहे हैं, ठेके लिए जा रहे हैं, ताकि वो चक्रोड़ का निर्माण कर रहे हैं, वो चकनाली का निर्माण कर रहे हैं, इस प्रकार का उनसे कार्य किया जा रहा है।
जी।
चप्पल उनके द्वारा बनाई जा रही है बहुत आकर्षक रूप से। उनके द्वारा अचार अचार पापड़ जो इस प्रकार के उद्योग हैं उसमें उनके द्वारा किया जा रहा है। जरी जरदोजी का मैं काम आपकी बात बता रहा था। जरी जरदोजी के माध्यम से ऐसे हमारे बिथरी चैनपुर में एक समूह है, एक एक सीएलएफ है, उसमें कम से कम आठ समूह से जुड़े हैं। लगभग सौ महिलाएं हमारी ऐसी हैं जो मिलकर जरी जरदोजी का काम कर रहे हैं। और यहाँ पर बेंत का जो इतना बड़ा फर्नीचर का कार्य होता है, कुछ गांव के गांव पूरे इसी तरीके से इस काम में लगे हुए हैं। तो उन लोगों को समूह के माध्यम से जोड़ा जा रहा है, संगठित किया जा रहा है, ताकि उनको अपने प्रोडक्ट का सही दाम मिले, वो प्लेटफॉर्म मिले, ताकि लोग उनको अप्रिशिएट करें, उनके कार्य को अप्रिशिएट करें। अभी हाल ही में हमने जून में एक दस दिवसीय कार्यशाला आयोजित की थी ग्रामोद्योग के माध्यम से, जिसके अंतर्गत हमने लगभग 200 बच्चियों को जरी जरदोजी के काम में ट्रेन किया। हमने देश प्रदेश से जितने ऐसे एक्सपर्ट लोग थे जो निफ्ट वगैरह इंस्टीट्यूट में पढ़े थे, जिनको फैशन डिज़ाइनिंग और डिज़ाइनिंग के क्षेत्र से जो जुड़े हैं, वो लोग दस दस दिन के लिए यहीं आए, यहीं उन्होंने प्रवास किया और हमारी बच्चियों को दस दिन तक ट्रेनिंग किया।
जी जी।
और मैं खुद उस कार्यक्रम में तीन बार गया और जब मैं आखिरी दिन वहाँ गया तो मुझे इस चीज़ को देखकर बड़ी खुशी हुई, मैं बड़ा प्रसन्न हुआ इस चीज़ को लेकर कि उन बच्चियों ने वाकई में दस दिन में बहुत प्रगति की और उनके द्वारा ऐसे ऐसे प्रोडक्ट बनाए गए, बहुत ही सुंदर प्रोडक्ट बनाए गए जिनकी कोई मैं आपको आप जिनका कोई कंपैरिजन नहीं है, बहुत अच्छे प्रोडक्ट।
जी जी।
तो जाहिर सी बात है, जब तक हम गाँव को रोजगार से नहीं जोड़ेंगे, जब तक हम बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएं प्रदेश के द्वारा चलाई जा रही है जिनका सीधा लाभ लोगों को दिया जाता है, किसी योजना के अंतर्गत किसी को अनुदान दिया जाता है, लेकिन वो अनुदान होता है एक लिमिटेड समय तक आपके पास रहता है, उसका एक उसकी एक सीमा होती है, एक समय के बाद उसका खत्म होना लाजमी है।
बिल्कुल सही बात है।
परंतु अगर हम किसी को रोजगार देते हैं तो हम उसकी पूरी की पूरी पीढ़ी को एक सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। तो कुल मिला के ग्रामीण विकास में सबसे बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका जो मैं मानता हूं वो गांव के लोगों को रोजगार से जोड़ना है।
जी जी।
तो एनआरएलएम एक ऐसा मिशन है, एक ऐसी योजना है जिसके माध्यम से मैं वाकई में समझता हूं कि गांव का विकास वाकई में बहुत बड़े स्तर से किया जा रहा है।
जी।
और व्यक्तिगत रूप से अगर आप मुझसे पूछें तो मेरा खुद का रुचि, खुद का जो झुकाव है वो इस योजना की तरफ ज़्यादा है, क्योंकि शिक्षा स्वास्थ्य के बाद में किसी व्यक्ति को आप सबसे अच्छी चीज़ प्रोवाइड कर सकते हो तो वो रोजगार प्रोवाइड कर सकते हो।
जी। जी जी। ऐसा भी सुनने में आया सीडीओ साहब कि कुछ जो व्यापारी हैं उनको आपने बुलाया, उनके साथ मीटिंग किया है और जो स्वयं सहायता समूह के द्वारा उत्पाद बनाए जा रहे हैं उनकी गुणवत्ता सुधार की बात भी है और उन्हें अंतर्राष्ट्रीय बाजार तक ले जाने का कमिटमेंट किया है।
वो
ऐसा क्या है, थोड़ा सा स्पष्ट कीजिएगा।
जी बिल्कुल, जैसा कि हमने व्यापार समूह के लोगों से संपर्क किया तो जो जैसे कुछ प्रोडक्ट हमारे समूह के माध्यम से बनाए गए थे, जैसे सैनिटरी पैड उन्होंने टोकन के रूप में खरीदे हमारे। एक बैंडेड भी हमारा एक समूह बना रहा है जो बैंडेड हम यूज़ करते हैं, तो आपको पता है हमारे बरेली में लगभग 300 से अधिक प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, तो उसके साथ ही चप्पल का भी जैसे समूह बनाती हैं तो उसको भी हमने व्यापारियों तक पहुंचाया।
जी।
लेकिन कुल मिला के जो बात उन्होंने भी कही और जो बात हम भी कह रहे हैं कि जब तक इन प्रोडक्ट में एक वो क्वालिटी नहीं आएगी, जो व्यापारी समूह के माध्यम से भी एक चीज़ बार बार बताई गई कि गाइडेंस हम दे सकते हैं, सपोर्ट हम लोग दे सकते हैं, परंतु उस प्रोडक्ट में क्वालिटी आना लाजमी है।
जी।
जब क्वालिटी उस प्रोडक्ट में आएगी तो जाहिर सी बात है उस प्रोडक्ट को कोई रोक नहीं सकता, फिर वो चाहे वो राष्ट्रीय स्तर पर हो या देश के स्तर पर हो, उस प्रोडक्ट का उठना बढ़ना लाजमी है। तो हमको ऐसे प्रोडक्ट को क्वालिटी से जोड़ना पड़ेगा। और फिर मैं पुनः ये बात कहूँगा कि कोई भी समूह होंगे, एक सरकार के रूप में, सरकारी संस्थान के रूप में हम उनको सपोर्ट दे सकते हैं, कुछ सुधार दे सकते हैं, गाइडेंस दे सकते हैं, मार्गदर्शन दे सकते हैं, परंतु अंत में उनको स्वयं अपने पैरों पर खड़ा होना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है, जो जो बैकवर्ड लिंकेजेस, ये सारे बैकवर्ड लिंकेजेस हैं कि हम जो पीछे से उनको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं, उनको एक मेंटल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, सब बैकवर्ड लिंकेजेस हैं।
जी जी।
साथ ही सबसे महत्वपूर्ण जो फैक्टर है, जो पुनः आपने भी कहा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कैसे जाएगा, जो फॉरवर्ड लिंकेजेस है, जो मार्केट से जोड़ने की बात है।
जी बिल्कुल। जी।
अगर मार्केट से ये चीज़ें नहीं जुड़ेंगी तो फिर इन चीज़ों का लाभ नहीं मिल पाएगा। जब तक सही दाम नहीं मिल पाएगा, सही मार्केट नहीं मिल पाएगा, तब तक कुल मिला के वही स्थिति रहेगी जस की तस जो स्थिति है।
बिल्कुल।
तो कुल मिला के हमारा भी ये यही प्रयास रहेगा कि हम ऐसी चीज़ों को मार्केट से जोड़ें, लोगों से जोड़ें, क्वालिटी से जोड़ें, ताकि ये प्रोडक्ट, ये समूह अपने आप अपने पैरों पर खड़े हों और जो आत्मनिर्भर भारत का जो सपना है वो साकार हो सके।
जी। जी। जी, वो साकार हो सके। बिल्कुल, जहाँ तक गुणवत्ता की बात है, अगर गुणवत्ता में सुधार होगा तो निश्चित ही जो एक मील का पत्थर स्थापित हुआ था कभी स्वयं सहायता समूह के द्वारा एक पापड़ को लेकर के, पूरी दुनिया आज उस पापड़ के बारे में जानती है और वो समूह एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री का रूप ले चुका है।
जी।
हमारे जो स्वयं सहायता समूह के सदस्य हैं, अगर वो भी इस दिशा में प्रयास करें तो ज़रूर सफलता उन्हें मिल सकती है। अगर सीडीओ साहब राज्य सरकार की कुछ खास योजनाओं की बात करें तो मुख्यमंत्री ग्राम उद्योग रोजगार योजना, इस योजना को भी बहुत तेज़ी से सरकार चाहती है लोगों तक पहुंचाना, इसका लाभ देना। क्या है योजना और इस योजना के तहत बरेली में किन लोगों को क्या-क्या फायदे दिए जा रहे हैं?
मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग रोजगार योजना माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा चला रही चलाई जा रही एक योजना है, जिसके अंतर्गत 25 लाख तक का अगर कोई व्यापार ग्राम, ग्रामीण क्षेत्र में अगर कोई उद्योग स्थापित करता है तो उसमें 25 परसेंट तक सब्सिडी जनरल कैटेगरी के लोगों के लिए और अगर अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक समुदाय, महिला अगर इनसे जुड़ती हैं तो 35 परसेंट तक की सब्सिडी उनको दी जाती है।
जी।
और साथ ही जो अगर तीन वर्ष के अंदर उनके द्वारा अगर लोन चुका दिया जाता है तो उस इंटरेस्ट पर भी उनको छू, उनको वो इंटरेस्ट सरकार के द्वारा भरा जाता है।
जी जी।
तो ये एक बहुत अच्छी योजना है, खासकर ऐसे लोग जो कुटीर उद्योग हैं, हमारे लघु उद्योग हैं। मैं वापस से वही बात कर रहा हूँ जो ग्रामीण क्षेत्र पर छोटे छोटे उद्योग हैं। आपने पापड़ की बात की, आ, हमने अचार की बात की, तो छोटे छोटे उद्योग जो हमारे गाँव की महिलाएँ करती हैं, तो खासकर ऐसे उद्योगों को आप अगर एक्सपांड करना हो तो एक कैपिटल इन्फ्यूज़न की ज़रूरत पड़ती है।
जी। जी।
ऐसे उद्योगों में एक कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है, तो ऐसे लोग इस योजना का लाभ ले सकते हैं। वो ग्रामोद्योग विभाग के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं और ये बिल्कुल तत्काल प्रभाव से माननीय प्रधान मुख्यमंत्री जी के निर्देशन में तत्काल ऐसे लोगों का लोन सैंक्शन किया जाता है ताकि वो लोग ऐसी इंडस्ट्री गांव में सेटअप कर सकें और अधिक से अधिक रोजगारों को बढ़ावा दे सकें।
हम्म
हमारे यहाँ भी कुछ एक समूह एक समूह के बारे में बताना चाहूँगा जो कपड़ा मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा है।
जी। हम्म हम्म।
वो जितने आपकी जैकेट्स, वूलन्स इस तरीके के आइटम्स होते हैं उसका निर्माण कर रहा है।
जी।
तो हमने उस समूह को सपोर्ट प्रोवाइड किया, उसको गाइडेंस दिया और उन, उनके द्वारा इस इस स्कीम में अप्लाई करवाया गया, उनके द्वारा इसका लाभ लिया गया और शीघ्र ही उनको ये लोन सैंक्शन कर दिया जाएगा और उन्होंने 35 परसेंट सब्सिडी भी इस चीज़ पर उनको सरकार के द्वारा प्रोवाइड की जाएगी। तो जाहिर सी बात है उस समूह से अब और लोग जुड़ रहे हैं, सीएलएफ के माध्यम से और महिलाएं उससे जुड़ रही है, तो ये समूह बड़ा हो रहा है और लोगों को रोजगार दे रहा है।
जी। जी।
तो कुल मिला के रोजगार की जो बात है, जो ग्राम विकास की बात है, ग्राम विकास के नए आयाम की बात है, वो नए आयाम इन्हीं रोजगार की जो योजनाएं हैं, ये रोजगार के जो इनिशिएटिव है, ये योजनाएं हैं, यही प्रोवाइड करेंगी ताकि ये लोग आत्मनिर्भर बने।
जी। सीडीओ साहब, घर घर तिरंगा अभियान को लेकर के भी बहुत कुछ बरेली में हुआ है। हम चाहेंगे हमारे दर्शक भी जानें कि बरेली में क्या किया गया है और जो घर घर तिरंगा अभियान है, इस अभियान से रोजगार को कैसे जोड़ा आपने?
बिल्कुल, ये माननीय प्रधानमंत्री जी का एक प्रोजेक्ट था कि हम, आप सभी को पता है कि इस बार हम आज़ादी का अमृत महोत्सव बना रहे हैं, तो हर घर तिरंगा योजना माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा दी गई एक ये योजना है, ये उनका एक इनिशिएटिव है।
जी जी। जी।
एक तो उसके अंदर उन, जैसा कि आपको पता है, जो इंडियन फ्लैग जो मैन्युफैक्चर होता है इस समय कर्नाटका के ऑफिशियल हमारे जितने भी फ्लैग हैं, कर्नाटक खादी उद्योग के द्वारा एक एस्टेब्लिशमेंट है, सिर्फ वहीं से जितने भारतीय फ्लैग होते हैं जो वहीं से मैन्युफैक्चर होते हैं।
जी। जी। जी जी।
तो अभी तक जो फ्लैग बनाए जाते थे सब कॉटन से बनाए जाते थे, हैंडमेड बनाए जाते थे, परंतु दिसंबर 2021 में भारत सरकार के द्वारा इस फ्लैग कोड में एक अमेंडमेंट किया है जिसमें उन्होंने न सिर्फ कॉटन बल्कि सिल्क, पॉलिएस्टर इनको भी अलाउ किया है कि आप इन पर भी फ्लैग बना सकते हैं।
जी।
उसका भी कारण है कि जैसे अटारी बॉर्डर पर हमारा इतना बड़ा फ्लैग है तो बीच में एक बार इस प्रकार का इंसिडेंट हुआ कि जो हमारा फ्लैग था कॉटन का, वो किसी कारणवश इतनी हाइट पर लहराता है तो हवा के वेग की वजह से उसमें कुछ फट गया, इस प्रकार की टेक्निकल फॉल्ट हो गई।
जी जी। जी जी जी। हम्म
क्योंकि तो उसके बाद यह यह लिया गया कि पॉलिएस्टर का कपड़ा थोड़ा मजबूत होता है, शाइनिंग में ज़्यादा, और अगर आप विश्व के अलग अलग देशों का अगर फ्लैग ऑब्जर्व करें, जैसे अमेरिकन फ्लैग की अगर मैं बात करूँ, वो भी पॉलिएस्टर में बना होता है।
जी। जी जी जी।
तो इसी प्रकार हमारा भी जो फ्लैग है उसमें भी इस प्रकार के अमेंडमेंट, क्योंकि इस समय आपने देखा होगा कि हर डिस्ट्रिक्ट में, हर ब्लॉक लेवल पर, तहसील लेवल पर बड़े बड़े फ्लैग इंस्टॉल किए जा रहे हैं, और कभी भी फ्लैग किसी भी कारणवश उतरता है तो ये थोड़ा सा ठीक नहीं लगता है। तो इसी कारण इसमें अमेंडमेंट किया गया कि पॉलिएस्टर, सिल्क इस टाइप के फ्लैग भी अलाउड किए गए, साथ ही मशीन मैन्युफैक्चरिंग भी अलाउड की गई।
जी जी।
तो ये प्रोग्राम इन्हीं अमेंडमेंट की एक पहल थी कि कुल मिला के जो सिर्फ एक एजेंसी, एक हमारा खादी उद्योग वाला जो सेटअप था, वो इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा था। तो माननीय प्रधानमंत्री जी का यह बहुत अच्छा इनिशिएटिव था। उनका कहना था कि गांव के ऐसे लोग, ऐसे समूह, ऐसे रोजगार ग्रुप जो हैं वो अपने घरों में झंडा बनाएं और उस झंडे को इस बार 15 अगस्त के मौके पर अपने घरों में फहराएं। तो इसी प्रकार पूरे देश में इस बार हर घर तिरंगा जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बड़ी योजना है, जिसके अंतर्गत हम बरेली में 7 लाख झंडे हमारे हम तैयार करने का लक्ष्य था और ये बड़ी खुशी की बात है कि हम लक्ष्य को पूरा करने की ओर अग्रसर हैं।
जी।
हमारे द्वारा बिथरी चैनपुर में हमारे 10 समूह जो हैं वो झंडे का निर्माण कर रहे हैं।
जी।
साथ ही हमारे बहेड़ी में भी स्वयं सहायता समूह है, वो झंडे का निर्माण कर रहे हैं। तो हमने बाहर से झंडे का कपड़ा ऑर्डर किया और हम आज भी अपने स्तर से उनको थोड़ा मशीन से और थोड़ा हैंड अपना मैनुअल लेवल से उनकी स्टिचिंग कर रहे हैं, छोटे छोटे लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं।
हम्म
और वाकई में हर घर तिरंगा का योजना जो माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है कि हर घर पे इस बार अमृत महोत्सव पे, अमृत आज़ादी के अमृत महोत्सव पे तिरंगा फहराए, तो निश्चित ही इस बार हर घर तिरंगा फहराएगा।
जी। जी, अपनी आन बान शान जो तिरंगे में दिखती है उसको खुद बनाया है लोगों ने और अपने घरों पर फहरा रहे हैं।
शान।
बहुत ही अच्छी बात है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव निश्चित ही प्रधानमंत्री जी का है। सीडीओ साहब, चूँकि कई बार ये कहा जाता है ग्राम विकास निधि एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा गांव का विकास किया जाता है। हमारे दर्शक ये अवश्य ही जानना चाहेंगे कि ग्राम विकास निधि का किस तरह से गांव के विकास में प्रयोग किया जाता है और वो निधि आती कहाँ से है।
जी, जैसा कि जैसा आपने आखिर में प्रश्न पूछा कि ये निधि आती कहाँ से है, तो भारत सरकार के द्वारा एवं राज्य सरकार के द्वारा अपने पंद्रहवें वित्त के माध्यम से सभी जितने ग्राम पंचायत हैं उनको उनकी साइज़ के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से अपने सभी वर्गों के रेशियो के हिसाब से निधि उपलब्ध कराई जाती है।
जी।
उसके माध्यम में ये निधि आती है, क्षेत्र पंचायत के माध्यम से ये निधि आई जाती है। और इस निधि का मुख्य जो मोटिव है वो यही होता है कि गांव में जो छोटे छोटे विकास की योजनाएं हैं, चाहे वो विद्यालयों के विकास की बात हो, चाहे तालाबों के विकास की बात हो, सड़क की बात हो, नाली की बात हो, साफ सफाई की बात हो, तो सभी प्रकार के विकास कार्य जो ग्राम विकास में महत्वपूर्ण होते हैं उन सभी कार्यों को इस निधि से पूरा किया जाता है।
जी। जी।
और हमारा यही फोकस रहता है कि ऐसे सभी जो निधियां ग्राम पंचायत पर आ रही है उसका सही यूटिलाइजेशन हो। ग्राम प्रधान इसमें अपने विवेक से अपना एक योजना, कार्य योजना तैयार करते हैं। उस कार्य योजना पर स्वीकृति के बाद में ऐसे कार्यों को निष्पादित किया जाता है और समय समय पर प्रशासन के द्वारा ऐसे कार्यों की गुणवत्ता की जांच भी कराई जाती है ताकि कहीं वो योजनाओं का लाभ, जो वो पैसे का लाभ है, जो हमारे शरीर का, हमारे समाज का गरीब तबका है, उस तक वो योजनाओं का लाभ पहुंचे।
हम्म हम्म। जी।
तो इसी प्रकार के ये योजनाओं का लाभ हम ग्राम विकास की निधि के माध्यम से किया जाता है। अभी अमृत सरोवर का गांव में निर्माण हो रहा है, पंचायत घर का निर्माण हो रहा है, सामुदायिक शौचालयों की हमने स्थापना की।
जी।
ये सभी जो सड़क की बात हो, नाली की बात हो, ये सभी इसी नदी से प्रायोजित किए जाते हैं।
हम्म हम्म। जी, ओडीएफ प्लस के विषय में भी ये कहा जाता है कि बरेली में छिहत्तर गांव या छिहत्तर ग्राम पंचायतों का चयन किया गया है, तो ओडीएफ तक तो हमारा देश बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा। ओडीएफ प्लस क्या है, इसके विषय में भी थोड़ा स्पष्ट कीजिएगा।
जी, ओडीएफ ओपन डेफिकेशन फ्री, जैसा कि आज बड़े ही हर्ष की बात है और ये खुशी की बात है कि हमारा बरेली ओडीएफ घोषित हो चुका है।
जी।
अब ओडीएफ से बारी ओडीएफ प्लस की है।
हम्म
ओडीएफ प्लस से मतलब कि जितना भी जो सॉलिड वेस्ट होता है और लिक्विड वेस्ट होता है उसका आप मैनेजमेंट करें, क्योंकि देखने में आता है कि सॉलिड वेस्ट और जो लिक्विड वेस्ट होता है उसका सही निस्तारण नहीं किया जाता है।
हम्म हम्म।
देखने में आता है कि कूड़े को नदी, तालाब इनमें प्रवाहित कर दिया जाता है और वो पोल्यूशन जो होता है वो जल के माध्यम से भूगर्भ में पहुंचता है और कहीं ना कहीं हमारे वातावरण को प्रदूषित करता है। तो ओडीएफ प्लस का उद्देश्य यही है कि जो भी हमारा सॉलिड वेस्ट हो उसका मैनेजमेंट हो।
जी।
उसके लिए गांव में एमआरएफ सेंटर की बात है, जैसा आपने बताया कि हमारे छिहत्तर ग्राम पंचायतें ऐसी है जिसको ओडीएफ के लिए, ओडीएफ प्लस के लिए चुना गया है।
जी।
उसमें प्रथम उद्देश्य जो हमारा रहेगा वो जो कूड़े का निस्तारण है, मटेरियल रिकवरी सेंटर्स एमआरएफ, उसकी स्थापना की जाएगी, जहां पर उस कूड़े से जो सबसे पहले तो कूड़े का सेग्रीगेशन सोर्स पर होना चाहिए, जो गीला कूड़ा होता है उसको अलग रखना है, सूखा कूड़ा को अलग रखना है।
हम्म हम्म। जी।
उसके बाद में जो गीले कूड़े का जो निस्तारण है वो अलग माध्यम से होगा, उसको डिकम्पोज करने की बात की जाती है। सूखे कूड़े से सबसे पहले हम कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो हम रिसाइकिल कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, तो उन ऐसे प्रोडक्ट को हटाया जाता है, ऐसे मटेरियल्स को निकाला जाता है और उसके बाद में जो बचा कूड़ा होता है उसको मशीनों के माध्यम से और छोटा किया जाता है ताकि उसका सही रूप से निस्तारण किया जा सके।
जी। जी जी।
साथ ही लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट की भी बात है, तो लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट के जैसे सीवर ट्रीटमेंट प्लांट हो या फिर अन्य जो छोटे इस प्रकार के चीज़ें होती है उसका किया जाता है।
साथ ही सोक पिट गड्ढा, जैसे लिक्विड वेस्ट लिक्विड की मैनेजमेंट की बात हुई, सोक पिट के गड्ढे इस प्रकार के बनाए जाते हैं, स्ट्रक्चर बनाए जाते हैं जिनसे कूड़े का सही निस्तारण हो सके। तो कुल मिला के जो कूड़े के निस्तारण की बात है, चाहे सॉलिड वेस्ट हो या लिक्विड वेस्ट हो, उसी का निस्तारण प्रभावी तरीके से तो इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर गांव में क्रिएट किया जाए ताकि सही निस्तारण हो सके और हमारे गांव ओडीएफ से ओडीएफ प्लस की तरफ जा सके।
जी बिल्कुल, ग्रामीण विकास के लिए सबसे ज़रूरी है गांव के लोगों को शिक्षित किया जाए और उनको जागरूक किया जाए ताकि वो अपने विकास की बात समझ सकें। और जहां तक रोजगार की बात है, आपने कई बातें बताई कि गांव के स्तर पर लोगों को रोजगार देने के लिए न सिर्फ मनरेगा बल्कि स्वयं सहायता समूहों की भी बहुत महती भूमिका है। हमारी प्रदेश सरकार भी इस दिशा में लगातार काम कर रही है। सीडीओ साहब, आप हमारे स्टूडियो में आए और आपने ग्रामीण विकास के नए आयाम के विषय में जो महत्वपूर्ण जानकारी दी है, हमारे दर्शकों को बताया। जानकारी देने के लिए, स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
अमरनाथ यात्रा पर जाने वाले श्रद्धालुओं के लिए कुछ खास जानकारी।
महिलाओं के लिए साड़ी यात्रा के लिए उपयुक्त पोशाक नहीं है। सलवार कमीज, पैंट शर्ट या ट्रैक सूट बेहतर रहेगा। छह सप्ताह से अधिक गर्भवती महिलाओं को तीर्थ यात्रा करने की अनुमति नहीं दी जाएगी।
यात्रा के दौरान उपयोग के लिए पानी की बोतल, मेवे, भुने हुए चने, टॉफी, गुड़, चॉकलेट आदि साथ जरूर रखें। अपने हाथों और चेहरे को सनबर्न से बचाने के लिए कुछ कोल्ड क्रीम, वैसलीन या सनस्क्रीन साथ रखें।
समझ गए सब? गुड, वेरी गुड। एक बार फिर करेंगे। भूकंप आते ही खुली जगह में जाओ, ना जा पाए तो पहले झुको, सर को ढको,
सर को ढको, किसी चीज को मजबूती से पकड़ो या किसी कोने में सर ढककर खड़े हो जाओ।
या किसी कोने में के खड़े हो जाओ।
आप भी भूकंप से बचना सीखिए। तैयारी में है समझदारी। आपके हित में तत्पर एनडीएमए। तकनीकी सलाह लेकर घर बनाया, इसलिए ये सलामत है, वरना आज ही अपना भूकंप जोन जानिए और किसी स्ट्रक्चरल इंजीनियर से सलाह लीजिए। भूकंप में घर सुरक्षित तो आप सुरक्षित। आपके हित में तत्पर एनडीएमए।